नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि REET परीक्षा की जो परीक्षा तिथि है वो घोषित हो चुकी है। 25 अप्रैल 2021 को आपका एग्जाम है REET का। तो आपके पास में जो है वो लगभग चार साढ़े चार महीने का समय है और आप यूँ मान के चलिए कि 120 दिन का ही समय है। आप 120 दिन के हिसाब से एवरेज जो है 120 दिन को मान करके चलें। तो अब जो ये 120 दिन है, इसमें आपको अपनी तैयारी किस हिसाब से करनी है, तैयारी को क्या जो है वो दिशा देनी है, क्या डायरेक्शन देनी है, उसके अकॉर्डिंग आज हम बात करने वाले हैं। और जो भी विद्यार्थी बहुत ईमानदारी से Video को बहुत अच्छे सुनेगा और बाद में उनको फॉलो भी करता है तो निश्चित रूप से जो है उसको लाभ मिलेगा। और आपके जो परीक्षा में सीट है वो है इकतीस हजार। विद्यार्थी जो है वो कम से कम दस लाख जो है इसमें बैठेंगे, तो पास जो होंगे वो तीन पॉइंट एक परसेंट होंगे। दस लाख का इकतीस हजार देख लीजिएगा, तीन पॉइंट एक परसेंट होता है। तो अगर इस तीन पॉइंट एक परसेंट में आना है तो मेहनत भी आपको वो तीन पॉइंट एक परसेंट वाली करनी पड़ेगी कि इसमें शामिल हो सकें। तो आप ये समझ लीजिए कि पूरी जी जान, जितनी आप में जान है वो सारी झोंकनी है यहाँ पे। ये सोच के तैयारी करनी है कि इस धरती पे इससे पहले ना कोई एग्जाम था ना कोई भविष्य में होगा, यही है जो है। ये सोच करके आपको तैयारी करनी है, तब आप अपना पूरा समर्पण इस परीक्षा के लिए दे पाएँगे। तो अब जो मैं आपको बता रहा हूं वो एक आदर्श समय सारणी है, और ऐसा नहीं है कि ये आपको कि मुझे जैसे मैंने बताया सुबह उठने का टाइम छह बजे का एक एवरेज समय बताया है कि मैं दिनचर्या जो है वो सुबह छह बजे से शुरू करवा रहा हूं। तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर कोई विद्यार्थी की रात को पढ़ने की हैबिट है और वो कहे कि नहीं नहीं सुबह छह बजे ज्यादा बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि वो सारा जो सिस्टम अपना छोड़ के इस तरीके से कोशिश करे, ऐसा नहीं है। जो मैंने आपको समय सारणी या जो Time table आपको बता रहा हूं, इसको आपको अपने अनुकूल ढालना है। अब जैसे मैंने कोई सब्जेक्ट है, मैंने लिखा है कि एवरेज उसको चार घंटे देने, और आप पिछले एक साल से वो सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो आपको उतनी आवश्यकता नहीं पड़ेगी उसमें। तो इस हिसाब से देखिएगा कि ये जो एक आदर्श समय सारणी है, किस सब्जेक्ट को कितना जो है वो आपको समय देना है, इसको आपको अपने अनुकूल ढालना है कि आप इसमें क्या बेहतर चीजें अपने लिए निकाल सकते हो। तो अच्छे से सुनेगा। दूसरी बात, जिस विद्यार्थी ने पहले अब तक तैयारी नहीं की थी, क्या अब अगर वो पढ़े तो क्या सिलेक्शन हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। जो मैंने लास्ट Video बनाया था कि आज जो है पच्चीस अप्रैल की एग्जाम डेट आ चुकी है, उसमें कई विद्यार्थी थे, कई क्या काफी थे कि सर मैंने आज तक कभी पढ़ाई नहीं की और ये अब पच्चीस अप्रैल आ गई तो अब पढ़े तो क्या हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है।
जो लास्ट का समय है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है, जो पहले से तैयारी कर रहे हो उनके लिए भी और जो नए तैयारी करें उनके लिए भी। इस समय में अगर किसी ने लापरवाही कर ली, जैसे वही बात है, मैं एक उदाहरण हमेशा देता हूं कि 100 मीटर की रेस है और 90 मीटर अगर 90 मीटर सब साथ साथ दौड़ रहे हैं, कोई आगे पीछे हल्का फुल्का, लेकिन यहां आकर के अगर कोई लापरवाही कर ले इस 10 मीटर में, तो वहीं वो गेम से आउट हो जाता है। तो लास्ट का जो ये समय होता है ये स्पीड बढ़ाने का होता है कि इस समय तेज स्पीड बढ़ाओ जितनी बढ़ा सकते हो, तो बिल्कुल सिलेक्शन हो सकता है। आप कितने समर्पित होकर के तैयारी करते हैं ये डिपेंड करेगा उस चीज पे। तो अच्छे से सुनिएगा। तो देखिए, हम बात करते हैं कि नॉर्मल जो एक एवरेज समय सारणी इस समय आपकी 120 दिनों के लिए क्या शेड्यूल किस तरह से होना चाहिए। देखिए, मॉर्निंग का समय मैं रख रहा हूं कि नॉर्मल एक आम आदमी सुबह छह बजे उठता है, विद्यार्थी है, नॉर्मल सुबह छह बजे उठने का समय है। रात के ग्यारह बजे तक का समय है आपके पास एक एवरेज जो है, और सात घंटे वो सोने का समय मैंने रखा है कि कम से कम सात घंटे तो नींद आएगी आपको। लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई कहेगा साहब आपने कहा था कि अपने अनुकूल ढाल लेना मत तो दस घंटे सोता हूं, ऐसा भी नहीं है। अपने अनुकूल का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल ही उल्ट पुल्टी हो जाए, <laughs> तो दस घंटे नहीं, सात घंटे की नींद बहुत होती है। और ये सात घंटे की नींद भी मैंने क्यों रखी है, जब आप दिन भर मेहनत करोगे तो आपको नींद आएगी निश्चित रूप से, तो बहुत अच्छी नींद भी आएगी और सात घंटे की तो आ जाएगी आपको। छह से सात घंटे का एक एवरेज रखा है मैंने, इससे ज्यादा नहीं सोना है। इसके बाद में हम बात करें सिलेबस की। सिलेबस आप जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं, 150 प्रश्न है, 30 बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के, दो भाषाएं हैं, 30 प्लस 30 60 लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड। और फिर जो एसएसटी के या साइंस के विद्यार्थी हैं या जो रीट लेवल फर्स्ट के विद्यार्थी हैं तो सबके 60 क्वेश्चन ये और हैं। कुल मिलाकर के आपके 150 क्वेश्चन हो गए। नेगेटिव मार्किंग आपके नहीं है इसमें, यानी Exam hall में आपको 150 के 50 क्वेश्चन जो है वो सोल्व करके आने हैं। ये चीज आप अच्छे से जानते हैं। अब दिनचर्या आपकी कैसी होना चाहिए, किस विषय को कितना समय देना है, उस बारे में बात करते हैं। तो देखिएगा, ये एक एवरेज टाइम है, ये मैंने ऊपर भी बता दिया था आपको, लेकिन यहां जब दिनचर्या है तो इसके साथ में दोबारा लिखा है इस चीज को। अब देखिए, मॉर्निंग में मान लीजिए आप सुबह छह बजे उठते हैं, ग्यारह बजे सो गए रात को, सुबह छह बजे उठे, तो सुबह का जो समय होता है, वैसे बहुत अच्छा समय होता है, अगर कोई सुबह पढ़ता है रेगुलर उसका बैठा हुआ है तो वो जानता है कि सुबह वास्तव में बहुत अच्छा लगता है पढ़ना। सुबह छह से नौ बजे तक जो है वो आप अपना एक बाल विकास और शिक्षा शास्त्र जो है इस विषय को टाइम दीजिए, कम से कम तीन घंटे। मैं आपको फिर कह रहा हूं, ये आप पर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए किसी ने एक डेढ़ साल से बाल विकास और शिक्षा शास्त्र को इतना बेहतरीन तरीके से पढ़ा है और दूसरे सब्जेक्ट पे इतना समय नहीं दिया, तो आप उनमें समय फिर बढ़ाइए। तो मैंने आपको पहले ही कहा कि इस Time table को आपके अनुकूल ढालना है कि आप क्या पढ़ रहे हैं, कितना पढ़ चुके हैं, किस सब्जेक्ट को विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है।
मैं एक एवरेज बता रहा हूं कि इस समय आपके लिए एक बेस्ट Time table क्या हो सकता है। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र को आपको तीन घंटे देने हैं। तीन घंटे में यानी देखिए अब वो बात नहीं रही पहले वाली कि जैसे REET के अंदर वो नॉर्मल आपसे बाल विकास में फैक्ट फैक्ट पूछेगा, ऐसा नहीं है। वो आपसे पूछेगा कंसेप्ट कि बताइए, बिल्कुल अंदर तक जाकर के पूछेगा कि वो कंसेप्ट आपके क्लियर है या नहीं है। तो उस चीज को समझने में आपको समय लगेगा, आपकी ऊर्जा लगेगी, आपका मन, आपका ध्यान एक जगह केंद्रित आपको करना पड़ेगा, तब आप इस चीज को समझ पाएंगे कि इनमें कंसेप्ट क्या है। तो इसलिए सुबह के लगभग तीन घंटे जो हैं वो आप बाल विकास और शिक्षा शास्त्र जो सब्जेक्ट है इसको देवें आप। इसके बाद में हम बात करते हैं नौ से दस। अब आप अपना नाश्ता वगैरह कर लीजिए, नहा लिए, ना, नाश्ता वगैरह कर लिया। दस बजे आप अपना पढ़ने बैठ गए। अब देखिए कई बच्चे बहुत भोले होते हैं, इतने भोले होते हैं कि पूछिए मत। अब जैसे सर्दी का समय है और बच्चा जो ही पढ़ने के लिए बैठा और उसके कोई उसके थोड़ा सा बाथरूम लग गया, अब क्या सर मैं बीच में उठूं कि नहीं उठूं? अरे तो उठोगे जब आएगा तो बैठे क्यों रहोगे भाई? एक नॉर्मल चीज, इतने भोले होते हैं वो कहते हैं कि दस से दो है, इसका मतलब उसको बीच में खड़ा ही नहीं होना है। तो थोड़ा सा उस चीज को इस तरह इंसान को इतना भी ऐसे जो है भोला टाइप ऐसे नहीं होना चाहिए कि फिर एग्जाम कैसे क्वालिफाई करोगे। तो ये आपकी समझ की चीजें होती है। आप दस से दो का मैंने एक एवरेज समय रखा है, यानी चार घंटे, और आपकी एक बार की जो सिटिंग है वो जहां तक मैं मानता हूं कि एक बेस्ट सिटिंग जो होती है वो है कि कम से कम दो घंटे, डेढ़ से दो घंटे आप मान लीजिए कि एक बार आप जब बैठ करके पढ़ते हैं तो डेढ़ से दो घंटे जो है वो एक बार की सिटिंग आपकी होनी चाहिए। अब कोई कहेगा सर अब इस टाइम की सर हम अगर चेयर पर बैठ के पढ़ेंगे तो हमारे सर्दी लगेगी, अब सर बड़ी दिक्कत होगी ठंड में। तो भैया जो ओढ़ने के लिए ओढ़ लो कुछ, आराम से बैठ जाओ साइड में। जरूरी नहीं है कि आपको इतनी भयंकर सर्दी लग रही है और आप कह रहे हैं और क्या नहीं नहीं मैं तो सर ने कहा था कि चेयर पर बैठ के पढ़ना है तो मैं चेयर से हिल ही नहीं सकता। कोई भी ओढ़ने वाली चीज है आराम से ओढ़ो, जैसे आपको कंफर्ट हो, जैसे आपको कंफर्ट हो। तो उस तरीके से यह सबसे बेस्ट होता है कि अपना चेयर पर बैठ गए, या जैसे मान लीजिए जमीन पर आपने कोई भी जैसे गद्दा है या कोई भी आपने बिछा लिया और आप अपना आराम से ओढ़ के बैठ गए, अपनी पढ़ाई करो, लेकिन लेट के नहीं पढ़ना, इस चीज का ध्यान रखना। कि सर आपने कहा था कि आपको जिसमें अच्छा लगे कंफर्ट हो, मुझे तो लेट के पढ़ने में बहुत मजा आता है, ऊंट की तरह पड़े रहो और आराम से साइड में पढ़ते रहो बस। ऐसे नहीं, लेट के नहीं पढ़ना है, लेट के पढ़ोगे तो दिमाग भी लेट जाएगा। लेट के नहीं पढ़ना है, बैठ के पढ़ना है, अब चाहे कहीं बैठ के पढ़ो।
तो इस चीज का आप ध्यान रखें। सामाजिक विज्ञान जो है इसको आपको चार घंटे का कम से कम समय देना है, क्योंकि एसएसटी वाले जो विद्यार्थी हैं आपके बारह यूनिट है, बारह यूनिट के अंदर खूब सारा सिलेबस है। जिन विद्यार्थियों ने पहले से एसएसटी की तैयारी नहीं की है, जिन्होंने जीके वगैरह कभी नहीं पढ़ा, वो अपने इस चार घंटे में एक घंटा और जोड़े और कम से कम पांच घंटे का जो है इसको समय दे, या इससे भी ज्यादा आप साढ़े पांच घंटे तक भी इसको समय दे सकते हैं जिन्होंने पहले से बिल्कुल नहीं पढ़ा है। लेकिन जैसे मान लीजिए जो मेरे साथ साथ जिन्होंने आरबीएससी की किताबें यूट्यूब पे कंप्लीट कर ली, ऐप पे जो मैंने REET की जो एसएसटी की टेस्ट सीरीज चला रखी है, यानी वो बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं यहाँ जो पिछले एक साल से जुड़े हुए हैं, और कम से कम दस हजार विद्यार्थी ऐसे हैं जो यूट्यूब पर वीडियो देखते थे, जो लगातार देखते थे। जैसे मान लो किसी ने आज नहीं देखा तो नेक्स्ट डे देख लिया, तो दस हजार विद्यार्थी ऐसे हैं जो लगातार जुड़े हुए थे यूट्यूब पे, कंटिन्यू उन वीडियो को देखते थे। तो अगर आप कंटिन्यू इस तरह से देख रहे थे और जो REET sst के जैसे टेस्ट सीरीज वगैरह वो सब आप कंटिन्यू सही समय पे दे रहे हैं, तो आपके लिए फिर चार घंटे ये सफिशिएंट है। और इसमें भी आप पर्टिकुलर सिलेबस के अंदर वो टॉपिक निकालिए कि कौन सा आपका वीक है। अब जैसे एसएसटी के जो यूनिट वाइज मैं ये ले रहा हूं टेस्ट पेपर, वो इसीलिए है कि वो पॉइंट आपको ध्यान में रहे कि आपके कहां माइनस पॉइंट रह रहा है, कौन सा ऐसा टॉपिक है जो आप ढंग से नहीं पढ़ पा रहे, तो उस चीज को ध्यान में रखें। यूनिट है, यूनिट वाइज पढ़ें, जो भी आपकी यूनिट वीक हो, कमजोर कि ये यूनिट मुझे हार्ड लगती है तो मैं इसको पढ़ूं। इसके बाद में हम बात करते हैं दो बजे के बाद में मैंने आपको एक घंटे का गैप दिया। भाई जैसे बीच में आप दस के बीच में आप बारह बजे खड़े हो गए, नाश्ता आपने जैसे नाश्ता तो कर लिया था, आपने भोजन वगैरह कर लिया या जो भी है, दस पंद्रह मिनट यूं ही बैठ गए, चाय वगैरह पी ली, तो इस दो से आगे इसको दो से ढाई बजे तक कर दो, बीच में आधा घंटा आप खड़े हो गए। ये मैंने एवरेज चार घंटे बताया आपको। उसके बाद अपना चाय वगैरह पी के आप वापस पढ़ने बैठ गए ढाई बजे, तीन बजे। तो तीन से पांच जो है वो मैंने आपका रखा है कि भाषा फर्स्ट, और छह से आठ जो रखा है वो रखा है भाषा सेकंड। अब अगर आपकी ऑलरेडी भाषा पहले से तैयार है तो फिर आप इसमें थोड़ा टाइम जो है घटा बढ़ा सकते हैं, लेकिन इतना समय आपको देना है क्योंकि तीस तीस ये आपके हाथ में है, ये तीस नंबर ये, तीस नंबर ये। और इनके अंदर भी देखिएगा जो शिक्षा शास्त्र या जो शिक्षण विधियां, तो दो लैंग्वेज जो है, दो लैंग्वेज में पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन तो आपके शिक्षण विधियों के ही हैं। और शिक्षण विधियां एक ऐसा टॉपिक होता है जिसमें आप बट्टे से बट्टे नंबर ला सकते हो, यानी तीस में से कम से कम हो गए इसके पंद्रह, इसके पंद्रह, दो लैंग्वेज के शिक्षण विधियां, तीस में से आप कम से कम छब्बीस सत्ताईस नंबर आराम से ला सकते हो शिक्षण विधियों में।
और मिलती जुलती सी शिक्षण विधियाँ होती है, जो मेन उनकी होती है थीम, वो थीम मेन चीज़ है। वो जो चीज़ मैं बार बार बोलता हूँ कि वो मेन जो बेस्ट चीज़ है, वो अगर आपके, अगर पकड़ में आ गई तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होता। जैसे वेद जो होता है, वेद जो डॉक्टर होता है, गाँव में वेद क्या करता था, नाड़ी देखता था, यानी नब्ज, वो नब्ज पे हाथ रखता था और बोल देता था कि भाई ये समस्या है, वो चीज़। तो आप शिक्षण विधियों को और अच्छे से इंप्रूव करें, इनमें बहुत अच्छे नंबर आप खींच सकते हैं। इसके बाद में जैसे ये विलोम शब्द वगैरह, पर्यायवाची, इस तरह की जो लैंग्वेज में जो ये चीजें होती है, भाषा से संबंधित, ग्रामर से संबंधित, वो आपको एक दिन में कभी याद नहीं होगी, तो रेगुलर आपको उनको साथ साथ में पढ़ते रहना होगा। इसके बाद में देखिएगा, और यहाँ जैसे सामाजिक विज्ञान का मैंने रखा है, तो रीट लेवल फ़र्स्ट के विद्यार्थी हैं, उनके मैथ और जो पर्यावरण अध्ययन आप अपना वो यहाँ पर रख सकते हैं। साइंस वाले विद्यार्थी हैं वो साइंस मैथ को उसको आप रख सकते हैं। मैथ में आपको क्वेश्चन वगैरह सोल्व करने पड़ते हैं, चार घंटे की जगह आप इसको टाइम पीरियड कर लीजिए पाँच घंटे, जैसा आपको सुटेबल हो उसमें। इसके बाद में हम बात करते हैं कि आठ बजे, आठ से नौ का फिर आपको गैप दे दिया, आराम से खाना खाओ, रेस्ट करो। दस से ग्यारह बजे तक जो आपने दिन भर में पूरा पढ़ा है वो सब जो है उसका आपको रिवीजन करना है। ये आप आराम से चाहिए लेट के रिवीजन करो, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब जो आपने दिन भर पढ़ा है अपनी बुक सामने रखो, अच्छा मैंने दिन में ये पढ़ा था, आज ये टॉपिक पढ़ा, ये पढ़ा, ये पढ़ा, इसके अंदर देख लीजिए कि मैंने ये ये पढ़ा, इसमें मैंने ये पढ़ा, एक घंटा अपना रिवीजन कर लो और आराम से आपका रिवीजन हो जाएगा। तो एवरेज जो अगर आपकी पढ़ाई का ये समय निकाले तीन घंटे चार ये चार तीन सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, बारह घंटे का समय जो है, तो इतना समय तो आपको अब आपने एग्जाम के लिए देना चाहिए। घर परिवार में अगर जैसे मान लीजिए किसी घर का काम है, बहुत सी बच्चियाँ ऐसी होती है जिनके घर में काम रहता है, या जैसे मान लो उनके बच्चे हैं, तो अब वो घर में उनके काम रह जो है होता ही है, तो उसको कैसे करके चार महीने के लिए थोड़ा मैनेज करने का प्रयास करें कि कैसे करके चार महीने आप ज्यादा से ज्यादा अपने समय पढ़ाई को दे पाओ। अब आपको मॉर्निंग में जल्दी उठना है, रात को लेट तक पढ़ना है, जैसा आपके ये सूट करता है उसके अकॉर्डिंग आप अपनी दिनचर्या को ढालें। लेकिन ध्यान में रखें कि कम से कम बारह घंटे, आप दस घंटे मान लीजिए, आप इस टाइम में अगर कोई दस घंटे नहीं पढ़े तो फिर कब कब पढ़ेगा वो, तो इतना तो आपको रखना पड़ेगा इसमें।
अब लास्ट में हम बात कर रहा हूं कि क्या पढ़ें, तो क्या पढ़ने के अंदर जो है वो ये है कि सिलेबस एक तो आप अपना सामने रखिएगा, दीवार पर है जो आप अपने दीवार के पर जो है पूरा सिलेबस जो है उसको चिपका लें। आपके सामने रहना चाहिए कि बाल विकास का ये सिलेबस है, लैंग्वेज के ये दोनों सिलेबस हैं, और अगर आपका एसएसटी है या रीट लेवल फर्स्ट है या जैसे मान लीजिए साइंस मैथ है, एनी टाइम सिलेबस आपके सामने रहना चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं बाल विकास की। तो देखिए अब ये चीजें मटेरियल वगैरह मैं सब आपको ऑलरेडी बहुत डिटेल में पहले बता चुका हूं कि जब ये एस के मंगल की किताब आती है, अरुण कुमार सिंह की किताब आती है, ये चाहिए एनसीईआरटी के आप पुस्तकों का इस्तेमाल करें या कोई भी अब आपको गाइड वगैरह लगती है तो उसको पढ़ें। और जहां तक मेरा मानना है तो आपने जितने भी कोचिंग संस्थान है उनके नोट्स भी आपके पास होंगे, नोट्स की ढेरी लगी होगी, ये सब संस्थानों के नोट्स वगैरह इकट्ठे कर लिए होंगे आपने, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है आप पर। <laughs> तो मटेरियल आपके पास बहुत होगा, लेकिन अब वो समय है जब आप अगर अब तक जैसे नोट्स वगैरह बनाए होंगे अपने कि भाई मेरा ये मटेरियल है बाल विकास का और मुझे इसको पढ़ना है, सही मैटर हो, अच्छा मैटर हो। अब वो समय उतना नहीं है कि डिटेल के अंदर अब मैं किताबें आपको सजेस्ट करूं। मैंने जैसे कई ऑथेंटिक किताबें आपको पहले बताई थी, तो अब मैं ये कहूंगा कि इस समय अब उनको किताबों को देने का समय नहीं है। पहले पढ़ ली तो पढ़ ली, अब ज्यादा समय मेरे हिसाब से इसमें उतना समय नहीं है क्योंकि आठ सौ आठ सौ हजार हजार पेज की वो किताबें हैं, तो अब नहीं आप उतना समय नहीं दे पाएंगे इसमें। इसलिए आप कोई भी जैसे गाइड वगैरह या कोई आपके पास नोट्स हो तो आप उनको पढ़ें। और जो पिछले वर्षों के जो प्रश्न पत्र हैं इसको स्पेशली ध्यान रखें, जैसे अलग-अलग एग्जाम में आए हुए, REET में आए हुए हैं या यूपी टेट है, एमपी टेट है, एच टेट, ये सी टेट, इन एग्जाम में आए हुए, तो ये। और बाल विकास का वैसे मैंने भी लास्ट टाइम यूट्यूब पे वीडियो बना रखे हैं तो आप उनको भी देख सकते हैं। और, और भी जैसे आपकी इच्छा हो कि साहब मैं और भी बेहतर पढ़ूं तो फिर जो ऐप पर बाल विकास का कोर्स चल रहा है अभी, और उसमें पूरा डिटेल में उसकी तो मैं गारंटी ले सकता हूं कि बाल विकास का जो कोर्स चल रहा है कम से कम 80% क्वेश्चन, चाहे REET लेवल का जो पिछली बार पेपर आया था चाहे वैसे हो, और चाहे सी टेट का एग्जाम आप दे लेना, आगे भी कभी भी सी टेट का हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, आप 80% कम से कम केवल उन वीडियो और नोट्स के माध्यम से आप सही कर पाओगे जो मैं अभी आपको वहां डिटेल में पढ़ा रहा हूं। बहुत से विद्यार्थियों ने ले रखा है कोर्स, कंटिन्यू क्लास चल रही है, उसमें एक डेली की एक क्लास के आसपास एवरेज अपलोड होती है।
तो फर्स्ट यूनिट अभी चल रही है, आराम से पढ़ रहे हैं, बहुत आराम से, और एक एक पॉइंट को ओपन कर करके कि इसमें क्या, कैसे, पिछले वर्ष कैसे आया, क्या पूछ सकता है। तो आपकी इच्छा है कोई लेना चाहे तो ले सकता है, नहीं तो आप जो स्टडी मटेरियल है और आपने कोर्स तो ले ही रखे होंगे राजस्थान में, इतने कोर्स फुल कोर्स अभी जो ऑनलाइन का जमाना है, तो आप तैयारी जो है वो आराम से करते रहिए। अगर आपको लगता है कि आपको आवश्यकता नहीं है तो आपके पास जो मटेरियल है उसको खूब पढ़ें, मेहनत करें। इसके बाद में देखिए भाषा की बात करें तो आरबीएससी किताबें, जैसे मान लीजिए हिंदी है तो हिंदी के लिए जैसे नौवीं से बारहवीं की एक ही किताब आती थी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की, जिसमें ये हिंदी हिंदी रचना के नाम से जो है कोई भी नाम, हिंदी रचना या और भी कोई नाम हो सकता है, तो उस किताब को आप पढ़ें लैंग्वेज के लिए। और शिक्षण विधियां जैसे वगैरह है तो शिक्षण विधियों के लिए अलग से कोई भी गाइड लियाएगा आप, क्योंकि शिक्षण विधियों के लिए मार्केट में किताबें खूब है, तो उनमें एक दो गाइड जो भी आपको ठीक लगे, क्योंकि वो लगभग शिक्षण विधियां तीन चार गाइड आती है उनमें वो सेम सी है, कोई ऐसा अलग से नहीं है, तो आप कोई सी भी गाइड ले सकते हैं, शिक्षण विधियों को तैयार कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी आपको पिछले वर्षों के क्वेश्चन पेपर वगैरह सोल्व करने जरूरी हैं जो अलग अलग परीक्षाओं में आए हुए हैं। अब बात करते हैं एसएसटी की। एसएसटी के अंदर आपको क्या पढ़ना है, इसमें देखिए जो 12 यूनिट है आपकी, 12 यूनिट के अंदर जो शुरू की 10 यूनिट है वो तो आपकी पूरी जीके से संबंधित, 11वीं और 12वीं यूनिट है वो है उससे शिक्षण विधियों वाली, वो उससे संबंधित है वो, तो उसके लिए तो आपके पास कोई मटेरियल वगैरह होगा, जैसे गाइड वगैरह आपके पास कोई भी हो उसमें वो मटेरियल आपको मिल जाएगा। बाकी जैसे जीके वगैरह है तो उनके लिए सिक्स से टेंथ की आरबीएससी किताबें जो मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे कंप्लीट कर दी है, और सिक्स से टेंथ की कंप्लीट जो आरबीएससी की किताबें हैं वो लगभग साढ़े पचानवे घंटे के आसपास उनका है, जो एवरेज टाइम बैठा है वो। और आपकी और सुविधा के लिए सिक्स से टेंथ की हिस्ट्री को एक वीडियो में अपलोड कर दिया अड़तीस घंटे में, Geography और Polity के लगभग अट्ठाईस अट्ठाईस घंटे के आसपास कुछ इस तरह से समय है। तो आप अपना डेली से दो से तीन घंटे का भी एवरेज रख सकते हैं कि मैं इनको सुन लूं साथ साथ में। तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो उनको जरूर देखिएगा। और तो सिक्स से टेंथ की जो आरबीएससी की किताबें और एक गाइड, ये आपको अच्छे से कर लेना है। सिक्स से टेंथ की किताबें आपके टिप्स पर होनी चाहिए। और जो आरबीएससी की टेट सीरीज मैंने स्टार्ट की थी उसमें इन सब सिक्स से टेंथ की किताबों के पेपर पीडीएफ फॉर्मेट में है वो, इसीलिए वो एक तरह से नोट्स का काम ही आपके लिए करेंगे वो, उसी प्रकार से मैंने तैयार किया था उनको। उन क्वेश्चनों का अगर किसी ने विद्यार्थी ने वो ले रखी है ऐप पर तो उसको बार बार लगातार पढ़ते रहे आप, लास्ट तक आपको पढ़ना है।
और इसके बाद में आपकी तैयारी कोई भी एक गाइड और कितनी तैयारी आपकी हो पा रही है, कितनी नहीं है, तो अभी एसएसटी के यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज चल रही है उसमें, तो उसमें आप देखिए कि कितनी तैयारी और आपको करनी है। और एवरेज मैं बताता ही हूं कि जिसके साठ परसेंट से ऊपर है उसका बेस्ट स्कोर है और वो पढ़ते रहो। अब ये नहीं कि साहब मेरे तो साठ ही आए, साठ आ गए मेरे पेपर में तो बहुत बड़ी बात है। उसमें वो डिपेंड करता है कि पेपर कैसा बनाया है, उस पर डिपेंड करता है। ये नंबर वंबर से कोई मायने नहीं रखता इतना। हो सकता है मैं बिल्कुल इजी पेपर बना दूं, आपके नब्बे परसेंट आ जाएंगे उसमें। तो एसएसटी के लिए ये बेसिक चीज है, इसको आप अच्छे से कर लें। सिक्स से टेंथ की जो किताबें हैं, इसी में से आपका अस्सी से नब्बे परसेंट पेपर जो है, कम से कम अस्सी परसेंट पेपर इन्हीं में से आ जाएगा। आप देख लेना, पेपर जब आएगा तब मिलान कर लेना, इन्हीं में से ही आएगा। आरबीएससी की जो किताबें थी वो किताबें REET के सिलेबस के अनुकूल थी। अब जो किताबें एनसीईआरटी की लगाई है उसको मिला लेना और अपना REET का सिलेबस मिला लेना, बहुत दूरियां हैं उनमें। हिस्ट्री का बीस परसेंट सिलेबस भी इन एनसीईआरटी के अंदर नहीं है जो आपकी REET की चार यूनिट है। एक तो REET के अंदर चार यूनिट में एक तो आती है Rajasthan GK वाली, वो तो एनसीईआरटी में है ही नहीं दूर दूर तक। और दूसरी बाकी की जो तीन यूनिट है तो आप उसमें बहुत कम मैटर है उसमें एनसीईआरटी वाली में सिक्स से एट्थ में, जबकि सिक्स से टेंथ की जो हिस्ट्री की आरबीएससी की किताबें उनमें भरा हुआ है मैटर है। वृहत्तर भारत, ये जैसे जो एक से बढ़कर एक टॉपिक है इनमें। इसलिए मैं शुरू से आपको आरबीएससी करवा रहा हूं कि आपके REET के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है वो ये आरबीएससी वाली किताबें हैं। किताबें राजस्थान में भले ही एनसीईआरटी की लग गई हो, लेकिन REET का सिलेबस आपका चेंज नहीं हुआ है, REET का सिलेबस अभी भी वही है आपका। फिर भी कोई विद्यार्थी अपनी मन की करे या जो भी उसको डाउट में रहे तो क्या कर सकते हैं। तो ये हो गया टेस्ट पेपर वगैरह प्रैक्टिस सेट यूनिट वाइज मैं ये पर ले रहा हूं, कोई लेना चाहे तो वहां ले सकता है। और इसके अलावा वीडियो लेक्चर मेरे यहां वीडियो मैं बनाता हूं। इसके अलावा कोई भी शिक्षक जिनके आपको लगते हैं कि हाँ आपको उनकी बात समझ में आती है तो आपको उनके वीडियो देखने चाहिए, चाहे मैं हूं और चाहे कोई और यूट्यूब पे शिक्षक हूं, जिनकी बात आपको समझ में आती है कि हाँ मुझे इनका बहुत अच्छा समझ में आ रहा है, तो उनकी वीडियो को आपको देखना चाहिए, तो ताकि आपको लाभ हो। आपका उद्देश्य चयन करवाना होना चाहिए, शिक्षक का काम मार्गदर्शन करना है और आपका काम है उस चीज को फॉलो करते हुए अपना चयन करवाना। और किसी शिक्षक की बात को फॉलो करते हैं तो या तो सौ परसेंट करें या बिल्कुल नहीं करें। मैंने जो ज्यादातर विद्यार्थियों में कमियां देखी है वो ये है कि वो शिक्षक की बात को सुनते जरूर हैं, लेकिन उसमें से जो उनको लगता है कि ये चीज इजी वाली है वो तो ग्रहण कर लेंगे, उनको लगेगा नहीं नहीं इसमें जोर आएगा, छोड़ो क्या जरूरत है। आप जैसे मान लीजिए आपको कोई स्टूडेंट ऐसा भी मिल जाएगा आपके साथ का, वो कह देगा मैंने तो एक गाइड ही पढ़ी थी पिछली बार, मेरा तो हो गया था। तो फिर आप क्या करोगे, क्या ये जो किताबें इनको नहीं पढ़नी?
तो इस चीज का ध्यान रखें कि जब किसी शिक्षक को, मैं इसलिए कह रहा हूं कि किसी शिक्षक को फॉलो करते हैं तो पूरी तरीके से करें, उसकी सारी बात को माने, नहीं माने तो बिल्कुल ही मत माने। ये जो आधी बीच वाली स्थिति है ना, ये मतलब मा-, थोड़ी सी मान ली, थोड़ी नहीं मान ली, जहां अपने आप को जोर आने लगा वहां नहीं, नहीं बस इतना बहुत है, तो ऐसा नहीं है। तो आप इस तरह से ये चीजें करते हैं। और पिछले वर्षों के जो, जो भी पेपर वगैरह हो तो उनको भी आप लगातार देखते रहें, सिलेबस और पिछले वर्षों के पेपर। इसके बाद में रिवीजन की बात करें तो जैसा मैंने आपको डेली का बताया है कि जो दिन में आपने पढ़ा शाम को आपका रिवीजन करना है। इसके बाद छह सात दिन बाद में आपको फिर से जो आपने पूरे छह दिन तक पढ़ा है उसका सातवें दिन आप फिर से रिवीजन करें। और संडे को देखिए, छह दिन आप जब पूरा जी जान से दम लगा के पढ़ेंगे तो संडे को आप दिन में पांच छह घंटे का ब्रेक भी आराम से लेना चाहें, आराम से बैठे यूं ही तो बैठ सकते हैं। लेकिन वो भी आपको तब अच्छा लगेगा जब ये छह दिन आपकी पूरी जान निकल जाएगी इनको पढ़ने में। और यूं ही है कि पूरे सात दिन एक जैसे निकल रहे हैं, वो आराम से कभी कभी उठ रहे हैं, कभी कोई लेट उठ रहा है, कभी सुबह का टाइम है, कभी कभी, कभी कुछ, कभी कुछ। एक टाइम अपना फिक्स कर लीजिए, चाहे आप रात को पढ़ें, चाहे दिन में पढ़ें, चाहे सुबह जल्दी उठ के पढ़ें या रात को लेट तक पढ़ें, तो फिर वो उसमें नियमितता रहनी चाहिए। नियमितता सबसे बड़ी चीज होती है। तो मुझे आशा है कि आप इन चीजों को समझे होंगे। और इसके अलावा और भी कई बातें हैं, जैसे ये अफवाहें वगैरह मैं आज भी कई देख रहा था, विद्यार्थी कमेंट कर रहे थे कि सर पहले भी दो बार जो है ये एग्जाम डेट घोषित हुई थी, तो हमें तो अभी भी डाउट ही है, तो क्या होगा क्या नहीं होगा। तो इस तरह की चीजें तो आपके माइंड में आनी ही नहीं चाहिए। तो इस तरह की अफवाहों से एक तो थोड़ा सा आप दूर रहें, और दूसरी बात यह है कि सर्दी का मौसम है, भूख बहुत लगेगी, आपको एनर्जी की भी जरूरत पड़ेगी। तो कुछ जैसे फ्रूट वगैरह है, फ्रूट वगैरह जैसे केले हैं, या जैसे मान लीजिए ये मूंगफली है, ये साथ में अपना रखें। भूख लगी, थोड़ी बहुत भूख लगी, एक दो केले खा लिए, मूंगफली के गोटे रखिए पास में, थोड़े थोड़े खाते रहिए। मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि पहले विद्यार्थी भोजन नहीं करेगा, लेकिन जब भयंकर उसका शरीर टूटने लगेगा, अब तो भूखा मरे रे मर गए अब तो, और जाकर के ऊंट की तरह चरेगा वो, फिर शरीर तोड़ेगा, नींद आ रही है अब तो मुझे। तो ये ऊंट की तरह नहीं चरना है, बकरी की तरह चरना है। बकरी देखिए आपने, वो सारा दिन चरती है वो, लेकिन ऊंट की तरह नहीं करती कि एक बार में जो है पेट फुल भर गया ऊंट की तरह पड़ गई जाके, ऐसा नहीं। बकरी सारे दिन थोड़ा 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 थोड़ी थोड़ी घास खाती रहेगी वो।
तो आपको बकरी की तरह चरना है, ऊँट की तरह नहीं चरना है। ऊँट की तरह चरोगे तो ऊँट को देख लेना, ऊँट अच्छी तरह खा पी के कैसे पड़ता है वो। दो टांग इधर, दो टांग इधर, बिल्कुल पड़ा रहेगा एकदम मस्ती से। धूप हो, आंधी तूफ़ान हो, ऊँट के फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन बकरी जो है, ये चरती है थोड़ा थोड़ा तो आपको बकरी बनना है। सारे दिन आप खाते रहो थोड़ा थोड़ा खाते रहो। पेट फुल नहीं होना चाहिए कि ठसा ठस वो बस, अब तो साहब बस अब नींद लेंगे खतरनाक। वो स्थिति विद्यार्थी के लिए सही नहीं है, हालाँकि वो किसी भी व्यक्ति के लिए सही नहीं है। ठूस ठूस के किसी को नहीं खाना चाहिए। कई क्या करते हैं कि सर्दी का मौसम है, खूब सारा घी लेंगे वो और बढ़िया रोटी के अंदर चूर के और खूब धाप के खाएँगे यूँ कि जीवन में आज से पहले ना कभी ये था और ना कभी बाद में होगा। ऐसे नहीं करना। एक विद्यार्थी का भोजन जो है वो ठूस ठूस वाला कभी नहीं होना चाहिए। इन चीज़ों का बहुत फ़र्क पड़ता है। ये देखने में लगता है कि चीज़ें आपको कि नॉर्मली क्या फ़र्क फ़र्क बहुत पड़ता है। इन चीज़ों का सबसे ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, इन्हीं के बेस पर आपकी आगे तैयारी होगी। जब आपका शरीर ही काम नहीं करेगा, आप ऊँट की तरह खाएँगे ठूस ठूस के तो निश्चित सी बात है नींद आएगी आपको। नींद भी नहीं आई तो शरीर में आलस आएगा, आप नहीं पढ़ पाएँगे। तो इन चीज़ों का जो है वो थोड़ा आप ध्यान में रखें। और इसके अलावा जैसे मान लीजिए आप कहीं बाहर रूम लेके तैयारी कर रहे हैं, तो रूम जो है वो थोड़ी साफ़ सफ़ाई रूम में रहनी चाहिए। कई विद्यार्थी क्या करते हैं, रूम को ढंग से साफ़ नहीं रखते, क्योंकि उनका यह मानना है कि विद्यार्थियों का कि स्टूडेंट का रूम तो ऐसा ही होता है। नहीं, ऐसा नहीं होता है। बना के रखते हैं तब ऐसा होता है। आपके पास दस किताब भी है, बीस किताब भी है, तो वो सलीके से रखी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है किताब में इधर कुछ पढ़ रहा है, इधर कुछ पड़ा है, इधर कुछ पड़ा है, पूरा कमरा बेतरतीबी से बिखरा हुआ है। आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि वो चीज़ आपके दिमाग पर क्या असर डालती है, ये आप सोच भी नहीं सकते। आपकी तैयारी हो ही नहीं पाएगी आपकी, आप नहीं पढ़ पाएँगे। आसपास की इस तरह की बिखरी हुई चीज़ें या इस तरह से जो चीज़ें हो वो आपके दिमाग को प्रभावित करती है। साफ़ सुथरी हो जगह, थोड़ा सा साफ़ सफ़ाई करके अपना अच्छा सा रखे बना के उसको। और जैसा मैंने आपको बताया 120 दिन इस तरह से अपने सामने लिख लीजिए कि 25 अप्रैल ये सामने आपको हमेशा दिखनी चाहिए कि ये 25 अप्रैल। और डेली का शाम को अगर और कर सकें तो थोड़ा ये मूल्यांकन भी ज़रूर करें कि मैंने आज ईमानदारी से दिन में कितनी पढ़ाई की। कई विद्यार्थी क्या करते हैं, बुक लेके हाथ में बस वो बैठे रहते हैं, बाथरूम जाएँगे तो भी बुक लेके जाएँगे, कहीं भी बाहर कोई आदमी से मिल रहे हैं तो भी बुक हाथ में रहेगी उनके। हाथ में रहने से पढ़ाई थोड़ी होती है। अगर इसी तरह पास में रहने से किताबें होती तो जो दुकान वाले हैं शॉपकीपर, वो सब उनका ही सिलेक्शन होता, फिर फिर आपका होता ही नहीं कि सिर्फ़ पास में बुक होने से ही सिलेक्शन होता। तो जब पढ़ें तो शुद्ध पढ़ाई निकलनी चाहिए, उसमें शुद्ध पढ़ाई, केवल पढ़ाई के अलावा और कोई चीज़ नहीं।
तो इसलिए दस घंटे भी बहुत होता है। शुद्ध पढ़ाई भी अगर आप निकालेंगे तो आठ दस घंटे की शुद्ध पढ़ाई निकलती है अगर एवरेज निकालूं। मैं आपको बारह घंटे बता रहा हूं और ईमानदारी से आप देख लेना, आपकी शुद्ध पढ़ाई लगभग आठ घंटे के आसपास निकलेगी इसमें। बाकी आपने कभी फोन देख लिया, कभी इधर और कुछ आपके विचार कहीं और चले गए, अचानक आप पढ़ने के लिए बैठे हैं बाल विकास, आपका दिमाग चला गया कहीं मनाली शिमला घूमने के लिए, कभी आपके मन में ख्याल किसी का आ रहा है, बार बार कोई आपको याद आ रहा है, किसी की आपको याद आ रही है भयंकर, आपका फिर दिमाग उधर जा रहा है बार बार। पढ़ रहे हैं बाल विकास, जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, और आपके संज्ञान में कोई और आ रहा है। तो इस चीज का जो है चार महीने के लिए ना पहले कोई धरती पे था, ना कोई है और ना कोई होगा। रिश्ते नाते ये जिंदगी में ये रहते हैं, ये सब आगे भी आपको सब मिल जाएंगे ये रिश्ते नाते। चार महीने के लिए आप और आपकी किताबें, इसके अलावा जीवन में और कोई इंसान की एंट्री इस समय आपके नहीं होनी चाहिए। तो इसका ध्यान रखें थोड़ा। फेसबुक वगैरह है, व्हाट्सएप है, मुझे नहीं लगता कि उनसे आपको कोई ऐसा लाभ होता होगा वहां पे। वो केवल आपका समय खराब करती है और उल्टी पुल्टी जो अफवाहें वगैरह होती है, जोक वगैरह बनते रहते हैं सारे दिन। मैं कई बार देखता हूं जैसे सीएम है या कोई भी व्यक्ति है तो उन पे सारे दिन जोक बनते रहेंगे। वो एक विद्यार्थी के पास इतना समय कैसे होता है? आपका शरीर टूटने, मेहनत से आपका शरीर टूटने लग जाएगा, आपकी हिम्मत नहीं होगी कि इस तरह की आप चीजें लिख सको। ये चीजें मैं क्यों कह रहा हूं कि एक पढ़ने वाले विद्यार्थी के अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं बसती। एक किसान है, किसान कभी भी फालतू बात नहीं करेगा। कौन सा किसान है जो दस घंटे खेत के अंदर मेहनत कर रहा है, वो किसान सारे दिन शरीर टूटता है पूरा, इतनी मेहनत करता है। फिर आप कहोगे कि उससे बैठ के कहा जाए फालतू बातें करते हैं, वो कहेगा भाई मुझे तो नींद आ रही है, मेरे में तो हिम्मत नहीं है। वो चीज कब आएगी? जब वो जी जान से मेहनत करता है। यही बात विद्यार्थी के लिए है। और ये जो मैं शेड्यूल आपको बता रहा हूं, इसको बनाना कोई मुश्किल काम नहीं। आप सात दिन कोशिश कीजिए, आप इसके अनुकूल ढल जाएंगे। कोई भी आदत जो है वो कहते हैं कि इक्कीस दिन के अंदर धरती का कोई भी प्राणी हो, आप इक्कीस दिन तक किसी चीज को कंटिन्यू फॉलो करते हैं, वो आपकी हैबिट बन जाती है। और मेरा यह मानना है, मैं तो कह रहा हूं सात दिन में बन जाती है। आप सात दिन फॉलो कर लो, आठवें दिन ऑटोमेटिकली वो चीज आप पे हो जाएगी। इक्कीस दिन तो बहुत दूर की बात है। ये सब चीजें मैंने ट्राई की हुई है। सात दिन तक एक हैबिट को रखें, आठ दिन रखें, दस दिन रखें, सात दिन के अंदर भी हो सकता है। सात दिन के अंदर आपकी हैबिट चेंज हो सकती है। इच्छा शक्ति होनी चाहिए उसमें। ये शब्द जो दिखते हैं, इच्छा शक्ति, will power, दृढ़ शक्ति, ये उत्साह है, मनोबल, सारा खेल इन्हीं वर्ड का है। जिसके अंदर ये चीजें भरी हुई है उसको और कोई शक्ति की आवश्यकता नहीं है।
आंतरिक जो मोटिवेशन है वो अंदर तैयार करें कि मुझे नौकरी लगनी है तो क्यों लगनी है, क्यों मुझे तैयारी करनी है। या जैसे भीड़ तैयारी का आपको लगे कि सारी भीड़ भीड़, भाई आपको लगे कि सब एग्जाम दे रहे हैं, इधर भी एग्जाम दे रहा है, इधर भी दे रहे हैं, सब दे रहे हैं, अच्छा मुझसे लोग पूछेंगे कि, कि भाई तू आजकल क्या कर रहा है, चलो मैंने भी REET का फॉर्म भर दिया, ये लो मैं भी एग्जाम दे रहा हूँ, REET की तैयारी कर रहा हूं। आपकी आत्मा तो जानती है कितनी कर रहे हो। किसी और के लिए नहीं, आप स्वयं के लिए पढ़ें, भविष्य आपका सुधरेगा। जिनकी गवर्नमेंट सर्विस है उनके देख लो कितनी मौज है। एक बार जी जान से मेहनत करनी है, पूरे लाइफ के 30-35 साल आपके बहुत आरामदायक निकलने वाले हैं, केवल इन 4-5 महीनों की मेहनत से। इससे अच्छा जिंदगी में और क्या होगा। डॉक्टर बनना पड़ता है, डॉक्टर को पहले कितना पढ़ना पड़ता है, एडवोकेट बनना होता है, एडवोकेट को कितना समय लगता है एक अच्छा नाम कमाने में। लेकिन यहां 4-5 महीने की जी जान से आप तैयारी करो, 30-35 साल सरकार आपको खिलाएगी सब। तो इन चीजों को समझिए। ये कुछ समय का जो कष्ट, और कष्ट नहीं, ये संघर्ष मीठा होता है। ये जो अभी चल रहा है ये संघर्ष बहुत मीठा है, ये ये आपको नुकसान नहीं देगा, ये ये सिखाएगा आपको। ये मिठास आपके पूरे जीवन भर रहेगी। और आपका सिलेक्शन होने के बाद में जब भी आप अपने उन पुराने नोट्स को, उस सिलेबस को, आपको उससे प्रेम हो जाएगा, आपके सिलेबस से प्रेम हो जाएगा, आपकी किताबों से प्रेम हो जाएगा। आप उनको बेच नहीं पाओगे। मैं मेरी किताबें मैं बेच नहीं सकता किसी को, मैंने कभी मेरी किताब बेची नहीं आज तक। कई लोग जैसे मान लो एग्जाम वगैरह दे लिया, का जरूरत नहीं है, मेरे पास सब किताबें हैं शुरू से लेके आज तक की, चाहे मैं स्कूल में पढ़ता था तो भी मेरी किताबें हैं मेरे पास में। तो आपको मोह हो जाएगा उनसे, ये मोह आपका सिलेक्शन करवा देगा। तो सही जगह पे मोह होना चाहिए, ना कि गलत जगह पे। तो इस चीज के लिए तो आज की वीडियो में काफी बातें हैं, और मेरा ये मानना है कि बहुत सी बातें आपके लिए जो है इसमें एक एक बात आपके लिए महत्वपूर्ण है। जो विद्यार्थी बहुत ईमानदारी से इस पूरे वीडियो को सुनेगा और अपने अंतर मन में इसको बिठाएगा और इस पर विचार करेगा कि मैंने क्या-क्या बताया, किस तरह से आपको फॉलो करना है, वो निश्चित रूप से 3.1% में आएगा। और बहुत सारे विद्यार्थियों में इस बार तो मुझे बहुत से विद्यार्थियों में विश्वास है, क्योंकि पिछले एक साल से मैं लगातार यहां देख रहा हूं, कम से कम 10,000 विद्यार्थी हैं वो बहुत ईमानदारी और निष्ठा से जुड़े हुए हैं। अब आगे उनकी मेहनत है कि उनमें से कितने लोग जो हैं वो इसमें आते हैं लिस्ट में, लेकिन इस बार मुझे विश्वास है बहुत विद्यार्थी सिलेक्ट होंगे। और कहीं भी पढ़े आपको सिलेक्शन से मतलब आपका सिलेक्शन होना चाहिए। आप चाहे यहां पढ़े, चाहे किसी यूट्यूब पे पढ़े, जहां जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, जहां से भी आपको सीखने को मिल रहा है, कोई भी आपको अच्छा शिक्षक लगता है कि भाई मुझे इनका समझ में आ रहा है, तो उनसे पढ़ो।
तो ये चीज है। तो आज के वीडियो में इतना ही, और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जो है ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। व्हाट्सएप पे जो आप स्टेटस वगैरह लगाते हैं वहां भी लगा दीजिए, कोई देख लेगा, भला इंसान, किसी को जरूरत हो। ये प्यार मोहब्बत के सारे दिन बहुत से लोग व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाते रहते हैं, दिल टूटा दिल डूबा, उनकी जगह यही लगा दो, मेरे वाला ही वीडियो एक दिन के लिए लगा दो भाई, चौबीस घंटे के लिए व्हाट्सएप वगैरह पे शेयर कर दो। अच्छी चीजें लोग शेयर नहीं करते, तो आप बहुत अच्छे लोग हो इसलिए आपको करना चाहिए। जो अच्छा नहीं होता वो नहीं करता, तो आप तो अच्छे हो तो आपको करना चाहिए शेयर। तो लाइक कर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। मुझे लग रहा है मैंने आपको बहुत कुछ बता दिया, जितना मैं बताने का मैंने सोचा था उससे कहीं अधिक आपको इस वीडियो में बताया है। तो आप सभी को ऑल the best, और मैं भी कंटिन्यू वीडियो चलेंगे, यहाँ बहुत कुछ चीजें आएगी। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।